कहानी कुछ इस प्रकार है कि हालदार साहब हर पंद्रहवें दिन कंपनी के काम से एक छोटे से कस्बे से निकलते थे। उस कस्बे में एक लड़कों का स्कूल, एक लड़कियों का स्कूल, एक सीमेंट का कारखाना, दो ओपन सिनेमा तथा एक नगरपालिका थी। नगरपालिका थी तो कुछ ना कुछ करती रहती थी। कभी सड़कें पक्की करवाने का काम तो कभी शौचालय तो कभी कभी सम्मेलन करवा दिया। एक बार नगरपालिका के एक उत्साही अधिकारी ने मुख्य बाजार के चौराहे पर सुभाष चंद्र बोस की संगमरमर की मूर्ति लगवा दी। चूंकि बजट अधिक नहीं था, इसलिए मूर्ति बनाने का काम कस्बे के एक ड्राइंग मास्टर को दे दिया जाता है। मूर्ति सुंदर बनी थी, लेकिन उसमें एक कमी थी। नेताजी की आंखों में चश्मा नहीं था। किसी ने मूर्ति को रियल का एक काला चश्मा पहना दिया था। जब हालदार साहब आए तो वे देखकर बोले, वाह भाई, क्या आइडिया है। मूर्ति पत्थर का और चश्मा रियल का। दूसरी बार जब हालदार साहब आए तो उन्होंने मूर्ति पर तार से बना गोल फ्रेम वाला चश्मा लगा देखा। तीसरी बार फिर उन्होंने नया चश्मा देखा। इस बार उन्होंने पान वाले से पूछ लिया कि नेताजी का चश्मा हर बार बदल कैसे जाता है। उसने बताया, यह काम कैप्टन चश्मे वाला करता है। हालदार तुरंत समझ गए कि बिना चश्मे वाली मूर्ति कैप्टन को अच्छी नहीं लगती होगी, इसलिए वह अपनी ओर से चश्मा लगा देता होगा है। जब कोई ग्राहक वैसे ही फ्रेम वाले चश्मे की मांग करता होगा जैसा मूर्ति पर लगा है, तो वह मूर्ति से उतार कर दे देता होगा और मूर्ति पर फिर से नया फ्रेम वाला चश्मा लगा देता होगा। हालदार साहब ने पानवाले से यह भी पूछा कि कैप्टन चश्मे वाला नेताजी का साथी है क्या, या आज़ाद हिंद फौज का कोई भूतपूर्व सिपाही? पानवाला बोला कि वह लंगड़ा क्या फौज में जाएगा, वह तो पागल है, पागल। हालदार साहब को एक देशभक्त का इस तरह से मजाक उड़ाना अच्छा नहीं लगा। जब उन्होंने कैप्टन को देखा तो उनको बड़ा आश्चर्य हुआ, क्योंकि कैप्टन एक बूढ़ा, मरियल तथा लंगड़ा, दिव्यांग सा आदमी था। उसके सिर पर गांधी टोपी और गोला चश्मा था। वह एक हाथ में छोटी सी संदूकची और दूसरे हाथ में चश्मों वाला बांस लिए था। दो साल के भीतर हालदार साहब ने नेताजी की मूर्ति पर कई चश्मे बदलते हुए देखे। एक बार जब हालदार साहब पुनः कस्बे से गुजरे तो उनको मूर्ति पर किसी प्रकार का चश्मा नहीं दिखाई दिया। कारण पूछने पर पानवाले ने बताया कि कैप्टन मर चुका है।
जिसका उन्हें बहुत दुख हुआ। पंद्रह दिन बाद जब वे कस्बे से गुजरे तो उन्होंने ड्राइवर से कहा, पान कहीं आगे खा लेंगे, मूर्ति की ओर भी नहीं देखेंगे। परंतु आदत से मजबूर हालदार साहब की नज़र चौराहे पर आते ही आंखें मूर्ति की ओर उठ जाती हैं। वे गाड़ी से उतरकर मूर्ति के सामने सावधानी से खड़े हो जाते हैं। मूर्ति पर बच्चों द्वारा बना एक सरकंडे का छोटा सा चश्मा लगा हुआ था। सरकंडे का चश्मा देखकर उनकी आंखें नम हो जाती हैं। वे भावुक हो गए।